तो दिरों पर चलता तो शयतान कभी बश चलता पमारे उस शयतान को चलता है जिन पर दुनिया को बश चल रहता है तब वो औ पाता है या यानि आजमी के दिने में दुनिया के tú marginal करो राजिक हो जती है o dhati पतकर दुनिया का जोर उनके दिनों पर चलता तो शैतान का भी बस चलता क्योंकि शैतान के रिसाई उन कुलूब तक नहीं जिनके अन्वार जोहद रोशन हो जिसको जोहद आ गया शैतान का खाबू नहीं पर सकता अल्लाप भरुसा तवकुल शैतान के रिसाई उन कुलूब तक नहीं जिनके अन्वार जोहद रोशन हो गया हो और हुब दुनिया के मल से पार्व साफ हो गया हो अब शैतान है भूब दुनिया जब है तब ही शैतान वहाँ पहुंचता है कि ये बड़ी बात हो जाँ पूरे इसला का खुब दुनिया थाला हम सब लोगों को महफूँद रखे हुब दुनिया जो गाली बाजाए हुब दुनिया म podemos रह्मों नहीं है दुनिया ते म COP लख मॉजह जाए जो उसको तरीक पर रहने नहीं इन ए500 का जोग हिवा कुछ सुल्तान ये है कि ना तेरा और ना और किसी मखलूख का गाबूद सर सकता है क्योंकि मेरी आजमत का गल्बा जो उनके गुलूब पर है वो मेरे सवा किसी का गल्बा वहां ता आने नहीं देता मेरी आजमत का गल्बा अल्लाह आजीम है जो उनके गुलूब पर है Allah के गुलूब पर Allah के अजमत का गल्बा है उँ मेरे सवा किसी का गल्बा वहाँ पर आने ने रहता आज सके गयर मेरे खाने दिल में करसे है कि ख्याले रुखे दिल्दार है दर्बा अपना जो इसे कहा गिर में जाए आज परी होते याद दिया इसके गयर मेरे खाने दिल में करसे कि ख्याले रुखे दिल्दार है दर्बा अपना अज़ अच्छा शे समझा गया है आज सके गयर मेरे खाने दिल में करसे कि ख्याले रुखे दिल्दार है दर्बा अपना जब अन्हताना का याद का गल्मा तो फिर दूसी चीज़ में घुस नहीं सकती है इसलिए मैं पूरी कोशिश ही है सर्थान का गल्मा ना हो जब दुनिया के मैल से पाक साफ हो गया हूँ पर मतलब इन अबादी लेश रकारिम सुल्तानु का ये है ने तेरा और ना किसी मखलू का काबुच सकता है क्योंकि मेरी आजमत का गल्मा जो उनके गलूप पर है वो मेरे सबाद किसी का गल्मा वहाँ ता आनी नहीं देता बस आयत मज्कूरा में अल्ला अताला ने है उनका ये वस फरमाया है कि तजारत और बय उनको अल्ला की याद से गाफल नहीं करते हैं अल्ला की याद उनके कल्ब पर ऐसी है कि वो कुछ नहीं देते हैं और ये नहीं फरमाया कि तजारत और बय नहीं करते हैं यहीं कहा कि तजारत और बय करते हैं जाइज है लेकि ऐसे आपने को रखे कि वो गल्बा ऐसे तुम्हेरे कल्ब पर गाली बना आने पाए है यहां इन नुक्ता मात हर भी नहीं नुक्ता होगा ना तेरा और ना किसी मखरूब का कामूच चल सकता है क्योंकि मेरी आजमत का गल्बा जो उनके कुलूब पर है वो मेरी सवा किसी का गल्बा वहाँ ता आने नहीं देता पस आज यह मज़कूरा में अल्ला ताला नहीं है उनका यह वगास बियान फरमाया है कि तेजारत और बै उनको अल्ला से गाफल नहीं करती और यह नहीं फरमाया कि वो तेजारत और बै नहीं करते तिजार várias करते हैं लेकिन वो गर्भा, गफलत का गर्भा उसके इसे नहीं होता उनका यह वज़ फरमाया है कि तिजारत वबे उनको अलगा की याजसे गाफिल नहीं करती यह नहीं फरमाया है कि वो तिजारत वबे नहीं करते बलकर इस आयत के मदमून में गोर करने से मालूम हुआ कि बाय और तजारत जाएज है करो बाय और गोर कर इस आयत के मदमून मालूम हुआ कि बाय और तजारत जाएज है तुमने क्या ये कौल नहीं सुना इकामि सलाव जुटए जुटए जुटार, इनको गाफिन करता सलाथ के एकामत से और जुटए कर्णऴूआ जुट जुटए जुटconomा के है डुनिया अगिस दुनिया उनको नमादर जुट से गाफिन है पस अगर गना सतियफिया कि आधे, पस अगर घना से माना मजूर होता है, तो जब घना मतलूब मेहाँ है उपितेजारिक भी माझबूभ है पस अगर गिनाष से मना फ़र मानदोर हुता कि गनी निमनना तो सबभ घंया थे क्यान यी वारेथ को खूर से मालगारी आती है देखो इताइज जका मेन जब जकात का वाजी फरमाया उससे सफ वाद्ध हुआ कि जिन लोग के रहता है उम्हें बाद गरीम हो गये इताय जकात से माना नहीं होता है, माल में जकात किस पर होगी, माल को ठाएगी, माल में होगी, बहुत से आहले आमवाल होगे, तब ही तो जकात आएगी, जब जकात किया, तो गिना पर जकात है, जब गिना पर जकात है, तो आहले गिना होगे, तब तो गिना आएगा, जब ग यसे लियु एक हमिए से करे लिए मों की सब करते हैं। अब्दुल्लाइब अद्वायत है, हदर्थ उस्मान रजी जाता नहीं, जिसों शहीद हुए, उनके ख़ाज़ांची के पार देल लाग दिनार और दस लाग दिनार हम थे, उन्हें कोई भी नहीं होगा है, समानदार है कोई अब्दुल्लाइ-वि उस्मान पार सबक्राइब आसी में तीन, वैं आसे में हैं आड़ में आप्धुल्ध में हैं मुतवक्त문 थे ये सब आपार दूसी में हैं अब्दुल्लाइ अब्दूबा से रवायत है कि अस्मान रजिरतान हो जिसे और शहीद हुए हैं उनके खजानची के पाए तेर लाग दिनार और दस लाग दिनार थे दिनार में अश्रफी और अदिस वखेबर वाद लुकुरा के दर्मियान में कुछ जमीन थी जिरके कीमत दो लाग दिनार थी और जुबाइर के तरके का आठवा हिस्टा पचास हजार दिनार था दिनार में अश्रफी तरके नहीं तर्मान इसका थान में किया है तर्मान इसका थान में किया है इस तरीके से पूरा तरका चाल लाग दिनार होता है चाल लाग अश्रफी उनको मिलाता है और पूरा तो पर्म के देंगा था एक हज़ार घोड़े और एक हज़ार गुलाम छोड़े थे अमरी मिन आज़ ने तीन लाग दिनार थोड़े अबदुर्रह्मान इमिन आउफ का गनी होना इतना मशूर है जिकर करने की दो नहीं है दुनिया इन हज़ारात के हाथों में थी दिलों में रहे थी मगर बस यतनी दुनिया इन हज़ारात के मात थानी लिग ने तलिमा कर रहा है लिख तो नहीं दुनिया इन हज़ारात के हाथों में थी दिलों में रहे थी जब न मिली थी सबर किया है और जब मिली तो शुक्र जिया है उनको बहुत जिम्राई पसंद यह सुनाई आज पर ही मत रहा है मैं दिलों में रहे थी जब न मिली, दुनिया न मिली, तो सबर कीया, कहीं शिक्वा नहीं सुने जया साहबा की. मेरा कहा था, पश्शानी थी, कबी अब आप ने इसके शिकाईट जिया हो, साहबा थे. दुनिया उनी हज़राद के हाथों में थी दिलों में न थी जब न मिली थी सब्र किया जब मिली शुक्र दिया अल्लाथ ने इप्तजाय आमर में उनको फाके में मुबत्या फर्माया इहां तक क्योंकि अनवार कमार कहोंगे असरार पाक हुगे तो दुरिया भी दे दिया मुक्य में पाकिय में रखा ताकि दिल में अन्वार आ जाए त해도 kul के लागम हो अपि आ घर बडिया लो जो अल्लह ताला ने अप्तदाए अमर में उनको फाकिय मोगता फिर्मा यहां तक तो पहने मही में जाती तो शायद उन पर असर कर जाती। उनका कल्ब दुनियादार हो जाता है। और असरार पाक हो गए। चुकि बात तमकीन और रसुख यकीन के मेरी उसमें इस तरह तसरुप गया है। जैसे आमानदार ख़दान्ची तसरुप करता है। बेर में तरह रुपया है। अमानदीश पर लाको करोर रुपया उसके हाथ में लेकिन वह मालिक नहीं समझता है। फ़र्च करो उस चीज़ से जिसमें तुमको खलीवा मनाया है। असल नहीं हो तुम। अल्लां ने तुमको खरीवा मनाया उपाए अजरी तुम के अजी तुमॉ अजर माल अल्ला का तसलुप करते दे किया थे दै गाते थे हासिल ये हैं कि माले कान तसलुप नकर थे वाला है इस मकाम से मालू हुआ हूँ है कि ओवल आमने में जहाद करने से रोका गया है क्योंकि जहाद से कहा हुता है माल तेजाद से भी रोका गया मधीने में मक्ये में मक्य में जिहाद नहीं हुआ है, मदीने में हुआ है, वहाँ उतकी तिजारगी बनेती है, ताकि दिल उनका माल की महभब से पाक हो जाए, तो जाहदे का शहर को नहीं मक्या है, हाधिने के माल काना तसलूफ न करते थे, बलकर चाकराना तसलूफ करते थे, इस्वे माकूर जाए, फिर करो किसा तिलाज करते हैं, तो यह तरहाता रुपिया सबके पास, मदीने वारे को पास होगा, वाफू वस्वू हतायात याद याल्ला, वजह यह कि अगर इतिदाए इसलाम में जिहाद के इजादत होती, तो शाहिद बाद नौ मुस्लिमों को जो इजाद में तो अपना जाती बदा ले लगते हैं, और खराबिया नियत की खबर भी नहीं होती, यहां तक हदरत अली जब कोई जर्व लगाते थे, वार करते थे, तो उसके ठंदे होने तक ठेहरे रहते थे, भी दोसी जर्व बाराद, यह, उन लोगों को हुक्म तजारत का नहीं झाल